पाठ 10, नर सेवा नारायण सेवा। पाठ 10, नर सेवा नारायण सेवा। इस पाठ में स्वामी विवेकानंद जी के चरित्र चित्रण के बारे में बताया गया है। स्वामी विवेकानंद जी के बारे में बताया गया है कि वे कितने प्रतिभावान व्यक्ति थे। स्वामी विवेकानंद का जन्म 12 जनवरी सन 1863 को कोलकाता में हुआ था। इनके बचपन का नाम विले था। इनके पिता विश्वनाथ दत्त एवं माता भुवनेश्वरी देवी थीं। विद्यालय में इनका नाम नरेंद्र नाथ था। ये मेधावी छात्र थे। नरेंद्र स्वामी रामकृष्ण के शिष्य हो गए और विवेकानंद के नाम से प्रसिद्ध हुए। यह एक महान संन्यासी थे। भारत के दीन दुखी, अभावग्रस्त, अशिक्षित लोगों की सेवा करना ही भगवान की सेवा समझते थे। 11 सितंबर 1893 को शिकागो, अमेरिका में आयोजित धर्म सभा में इन्होंने ओजस्वी भाषण दिया। अमेरिका की आर्थिक उन्नति देखकर इनके मन में भारत के दुखी, अभावग्रस्त, शिक्षा से वंचित समाज की सेवा का प्रबल भाव जाग उठा। स्वामी जी ने शिकागो से ही मैसूर के महाराजा को पत्र लिखा। उनका यह पत्र आज भी उतना ही महत्व रखता है। इस पाठ में उसी पत्र के अंश प्रस्तुत हैं। ये देखिए, पत्र है स्वामी जी का। स्वामी विवेकानंद जी का पत्र मैसूर के राजा को, शिकागो, 23 जून अठारह सौ चौरानवे ईस्वी। महाराज श्री नारायण आपका और आपके कुटुंब का मंगल करें। आपकी उदार सहायता से ही मेरा इस देश में आना संभव हो सका। यहाँ आने के बाद से यहाँ के लोग मुझे खूब जान गए हैं और इस देश के अतिथिपरायण लोगों ने मेरे अभाव दूर कर दिए हैं। भारतवर्ष के सभी अनर्थों की जड़ है साधारण जनता की गरीबी। पाश्चात्य देशों के गरीब तो निरे पशु हैं, उनकी तुलना में हमारे यहाँ के गरीब देवता हैं। इसलिए हमारे यहाँ के गरीबों को ऊंचा उठाना सहज है। गरीबों के प्रति हमारा एकमात्र कर्तव्य है उनको शिक्षा देना, उन्हें सिखाना कि इस संसार में तुम भी मनुष्य हो, तुम लोग भी प्रयत्न करने पर अपनी उन्नति कर सकते हो। वे लोग यह भाव खो बैठे हैं। हमारे जनसाधारण और देसी राजाओं के सम्मुख यही एक विस्तृत कार्य पड़ा हुआ है। हमारा कर्तव्य है उनमें भावों का संचार कर देना, बाकी वे स्वयं कर लेंगे। भारत में बस यही करना है, बहुत समय से यह विचार मेरे मन में काम कर रहा है। भारत में इसे मैं कार्य रूप में परिणत न कर सका और यही कारण था कि मैं इस देश में आया। गरीबों को शिक्षा देने में मुख्य बाधा यह है, मान लीजिए महाराज आपने हर गांव में निःशुल्क पाठशाला खोल दी तो भी इससे कुछ काम न होगा, क्योंकि भारत में गरीबी ऐसी ही है कि गरीब लड़के पाठशाला में आने के बजाय खेतों में अपने माता पिता को मदद देना तथा दूसरे किसी उपाय से रोटी कमाने का प्रयत्न करना अधिक पसंद करेंगे। इसीलिए प्यासा कुएं के पास न जा सके तो प्रयासपूर्वक कुएं को ही प्यासे के पास ले जाना चाहिए। यदि गरीब लड़का शिक्षा के मंदिर तक न आ सके तो शिक्षा को ही उसके पास जाना चाहिए। महामना राजन, यह जीवन नश्वर है, वे ही यथार्थ में जीवित हैं जो दूसरों के लिए जीवन धारण करते हैं। बाकी लोगों का जीना तो मरने के ही बराबर है। महाराज, आप जैसे एक उन्नत महामना राजपुत्र भारत को फिर से अपने पैरों पर खड़ा कर देने के लिए बहुत कुछ कर सकते हैं। भावी वंशजों के लिए एक ऐसा नाम छोड़ सकते हैं जो चिरकाल तक
पूजित होता रहे। अर्थात।
बहुत लंबे समय तक पूजित होता रहेगा। ईश्वर आपके महान हृदय में भारत के उन लाखों नर नारियों के लिए गहरी संवेदना पैदा कर दे जो अज्ञानता में पड़े हुए हैं, दुख झेल रहे हैं। यही मेरी प्रार्थना है। भवदीय स्वामी विवेकानंद। तो इस प्रकार आपका पाठ समाप्त हुआ। अब इसके कुछ शब्द हैं जिनका हमें उच्चारण करना है। अभावग्रस्त, कुटुंब, विस्तृत, निशुल्क, ओजस्वी, संवेदना और परिणित। अब शब्दार्थ। मेधावी अर्थात तीव्र स्मरण शक्ति वाला या विद्वान, परिणित बदलना, संन्यासी त्यागी या वैरागी, चिरकाल बहुत समय तक, ओजस्वी प्रभावशाली, कुटुंब परिवार, अतिथि परायण अतिथि सेवा में तत्पर, विस्तृत बड़ा या विस्तार। अब अभ्यास कार्य। प्रश्न संख्या एक, पाठ के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। काखंड, स्वामी विवेकानंद जी का जन्म कब और कहाँ हुआ था? उत्तर, स्वामी विवेकानंद जी का जन्म 12 जनवरी सन अठारह को कोलकाता में हुआ था। काखंड, स्वामी जी किसकी सेवा को भगवान की सेवा समझते थे? उत्तर, स्वामी जी नर सेवा को भगवान की सेवा समझते थे, अर्थात मनुष्यों की सेवा को ही भगवान की सेवा समझते थे। गाखंड, गरीबों को शिक्षा देने में मुख्य बाधा क्या है? उत्तर, गरीबों को शिक्षा देने में मुख्य बाधा यह है कि वे पढ़ाई के स्थान पर खेतों में काम करना तथा दूसरे किसी उपाय से रोटी कमाना अधिक पसंद करते हैं। घाखंड, सभी अनर्थों की जड़ क्या है? उत्तर, सभी अनर्थों की जड़ साधारण जनता की गरीबी है। अंगा, यथार्थ में कौन जीवित है? उत्तर, यथार्थ में वे ही जीवित हैं जो दूसरों के लिए जीवन धारण करते हैं। बाकी लोगों का जीना तो मरने के ही बराबर है। दूसरे का का खंड, स्वामी विवेकानंद का जन्म 12 जनवरी अठारह को हुआ था। उन्होंने 11 सितंबर अठारह सौ तिरानवे को शिकागो में आयोजित धर्म सभा में भाषण दिया था। बताइए कि उस समय उनकी अवस्था कितनी थी। तो इसमें क्या करेंगे हम लोग, ये 11 सितंबर अठारह सौ तिरानवे में से 12 जनवरी अठारह सौ तिरसठ को माइनस कर देंगे और इसको उल्टी तरफ से लिखेंगे, पहले सन, फिर महीना, फिर दिन, फिर ऐसे इसको लिखेंगे, सन के नीचे सन, महीने के नीचे महीना और दिन के नीचे दिन, और फिर हम घटा देंगे तो उत्तर आपका ये आएगा। स्वामी विवेकानंद ने भारत माता और दीन दुखियों की आजीवन सेवा की। आप अपने आसपास के दीन दुखी अभावग्रस्त लोगों के लिए क्या कर सकते हैं, लिखिए। उत्तर, हम उनको ऐसे कपड़े दे सकते हैं जो हम पहनना छोड़ चुके हैं, एक समय का भोजन दे सकते हैं और कुछ धन दे सकते हैं। अगला प्रश्न, भाषा ज्ञान। किसी शब्द के पूर्व अ उपसर्ग जोड़ देने पर उसका विपरीत अर्थ हो जाता है, जैसे धर्म के पूर्व अ जोड़ने पर अधन धर्म यानी अधर्म शब्द बन जाता है। इसका अर्थ होता है धर्म के विपरीत। ऐसे ही उपसर्ग प्लस मूल शब्द। निम्नलिखित शब्दों के पूर्व आ उपसर्ग जोड़कर विलोम शब्द बनाइए और उसका अर्थ भी लिखिए। उपसर्ग प्लस मूल शब्द, विलोम शब्द, अर्थ। जैसे अधन नीति बराबर अनीति अर्थात नियम के विपरीत। दूसरा देखिए न्याय, अधन न्याय अर्थात अन्याय, इसका अर्थ है न्याय के विपरीत। अगला अनधन अर्थ अर्थात अनर्थ, इसका अर्थ है अर्थ से विपरीत।
अधन विवेक अर्थात अविवेक, इसका अर्थ है संयम के विपरीत। अधन भेद अर्थात अभेद, जिसको भेदा न जा सके। अधन चिर अर्थात अचिर, जो कुछ समय के लिए हो। अधन चल अर्थात अचल, जो चल न सके। खाखंड देखिए, निम्नलिखित शब्दों के अंत में आ, ई अथवा इया शब्द लगाकर स्त्रीलिंग शब्द बनाइए, जैसे सुत धन आ सुता, देव धन ई बराबर देवी, कुत्ता धन इया बराबर कुतिया। ऐसे ही आप बंदर, दास, चाचा, हिरन, चूहा, आचार्य, बच्चा, शेर और बाघ में आ या ई अथवा इया शब्द लगाकर स्त्रीलिंग शब्द आपको बनाना है। देखिए, बंदर का बंदरिया, दास का दासी, चाचा का चाची, हिरन का हिरनी, चूहा का चूहिया, आचार्य का आचार्या, बच्चा बच्चियाँ या बच्ची, शेर शेरनी, बाल बालिका। यह था आपका पाठ 10 स्वामी विवेकानंद। अगले वीडियो में आप पाठ 11 क्षमा मूर्ति गोमाता पढ़ेंगे।